इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे difference between abstract class and interface तो ए बात मान करके चलना कि अगर आप experience guys हो या आप एक freezer हो तो आपके लिए एक question बहुत important है और हर एक interview में हर एक बंदे से एक question पुछा जाता है कि what is the difference between abstract class and interface तो मैं सबसे पहले आपको बता दू कि इसका जबाब आपको ऐसा ही कुछ भी नहीं देना है एक sequence एक manner में देना है तो सबसे पहले आप बता सकते हो कि abstract class and interface both are used to achieve a abstraction where you can declare the abstract method देखो दोनों का काम से में है दोनों का काम है कि abstraction को provide कराना abstraction को achieve करने के लिए हम लोग interface या abstract class का यूज करते हैं but problem क्या है कि इनके पास दोनों के पास abstract method भी हो सकते हैं ठीक है लेकिन abstract class can class and interface both can't be instantiated इप पॉइंट बहुत याद होना चाहिए आपको बहुत अच्छे से कि abstract class और interface class दोनों के पास capacity है कि abstraction प्रोवाइड करा सकता है लेकिन दोनों class का interface और abstract class का object create नहीं हो सकता क्या नहीं हो सकता object create नहीं हो सकता कभी भी cannot be instantiated उसके बाद next पढ़ना है जब point आप बोल दोगे उसके बाद आपको बोलना है कि but there are many difference between the abstract class and interface that are given below उसके बाद आपको दोनों में compare करना है कि actual में abstract class में क्या होता है और actual में interface class में क्या होता है तो अगर इस तरह से आप compare करोगे तो simply आप बोल सकते हो कि abstract class can have a abstract and non-abistract method बहुत simple region है कि abstract class के अंदर abstract method और non-abistract method दोनों हो सकते हैं लेकिन वहीं अगर बात करें interface के पास तो interface के पास केवल abstract method होता है तो इसलिए interviewer काता भी है कि abstract class और interface class दोनों में better क्या है किस से 100% हम लोग एक्चीव कर सकते हैं abstraction तो आप कर सकते हो दोनों से कर सकते हैं लेकिन 100% होता है interface से और 0-100% होता है abstract class से उसके बाद आप कर सकते हो कि java 8 में java 8 जो आया उसके आगे जो भरजन java 8 में जो भरजन था उसमें कुछ चेंजे जाया कि interface में आप default and statics method भी बना सकते हो कोई दिकत नहीं होगा उसके बाद next बात करते हैं कि compare करने के लिए कि abstract class does not support multiple inheritance जो abstract class है class को हो या abstract class करो दोनों ही support नहीं करते हैं multiple inheritance लेकिन interface का अगर आप यूज करते हो तो definitely multiple inheritance support हो जाएगा दूसरा region abstract class can have final, non-final statics, non-statics variable मतलब abaster class के अंदर आप final type का variable non-final, static, non-static किसी भी type का variable आप बना सकते हो लेकिन interface has only static and final variable आप बना सकते हो मतलब static भी होना चाहिए और final भी होना चाहिए उस type के variable अगर बनाना है तो आप interface में बना सकते हो otherwise कोई भी variable अगर बनाओगे तो by default treat करेगा final statics लेकिन अगर आप कुछ अलग देते हो तो फिर error देगा तीसरा रीजन अबस्टेट क्लास केन है बेव फाइनल नॉन फाइनल स्टाटिक्स नॉन स्टाटिक्स ओ माइगाट आई अगर लेड़ी डिसकाद है बात करते हैं कि अबस्टेट क्लास केन प्रवाइड दा the implementation of inheritance अबस्टेट क्लास क्या रहता है प्रवाइड करता है इंप्लिमेंटेशन आफ इनलेटेटेंस इंटरफेस एंड इंटरफेस कांट प्रवाइड दा implementation of abstract class देखो जैसे कि हम लोग परले भी discuss किए हुए थे paint के थुरू कि अगर क्या है कि अगर मालो एवी क्लास है और एक और क्लास है तो यह जो क्लास है यह जो क्लास है और एक लास है तो दुनों के बीच में क्या होगा extend होगा लेकिन जब इंटरफेस है और क्लास है तो नो अगर class हो और E अगर interface हो तो फिर implement extend नहीं हो सकता, wrong हो जाएगा, तो इसलिए हम लोग बताते हैं कि class ही केवल override या implement कर सकता है interface के method को, that's it, I hope कि आपको समाज में आ गया होगा, उसके बाद अगर बात करें, 5 number, तो the abstract class is used to declare abstract class, देखो, keyword है, abstract और class, दोनों keyword का यूज़ करके आप abstract class create कर सकते हो, लेकिन, interface के लिए के वाल interface keyword का यूज़ करके, आप interface create कर सकते हो, an abstract class can extend another java class and implement a multiple java interface, but an interface can extend another java interface only, good, an abstract class can have extended using the keyword extend, extend कर सकता है, लेकिन, an interface can implement using the keyword implements, good, इस java abstract class can have a class members like private, protected, आप इसके अंदर दो टाइप्स के variable की रिस्ता कर सकते हैं, प्राइबेट और protected, लेकिन इसके member जो होंगे, शरीफ public और default ही होंगे, interface के, इक्जांपल के तोर पर बताएं कि public abstract class से create कियें, उसके अंदर एक method है, draw जो abstract method है, उसी तरह एक इक्जांपल एक interface है, जैसे कि public interface drawable एक interface है, उसके अंदर void draw method है, लेकिन compiler internally यहाँ पे डाल देगा public abstract या abstract void draw, यह अपना फिदर्थ है, java का अपना काम है, वो करता है अपना, simply abstract class achieve partial abstraction, देखो, अब इसमें बहुत twist है, यह जब बच्चे बोलते हैं कि देखो, abstract class achieve partial abstraction या partial implementation, बच्चे ऐसे बोलते हैं, abstract class can achieve, through the abstract class we can achieve partial implementation, but you can achieve through the interface with the fully abstraction, oh my god, no यार, दोनों से कर सकते हो, no problem, आप abstract class में केवल abstract method बना कर यहीं कर लो नकाम हो जाएगा, तो abstract class और interface दुब बोत हर से हो जाएगा, तो यह सरी चीजे हैं, उसके बाद अगर example देखना चाहो तो, example of the abstract class, interface class in Java each, तो interface आप ऐसे create कर सकते हो, और उसके अंदर method आप जो रखोगे, void A, void B, void C, void D, वो by default हो जाएगा, publics and abstract, उसी तरह अगर आपको यह वेश्यक class बनाते हो, implement करते हो यह को, तो आपको जबरदस्ती, इस C को implement करना पड़ेगा, ज़रूरी है implement करना, अगर नहीं करते हो, terror आएगा, उसके बाद M और B जो है, इस सारी method को implement किया है, अगर B को आप extend करते हो, ठीक है, तो यह सारी चीजे implement किया, उसके बाद test 5G, इसमें test कर लिया, यहाँ पर M का object की रख करके, यह सारी चीजे है, तो यहाँ पर आपको output मिल गया, आप समझ सकते हो, यह सारी चीजे, आज के लिए काफी है, और नेक्स्ट वीडियो हमनों मिलते हैं, कुछ नया धमाल के साथ, और प्लीज अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं की हो, तो प्लीज चैनल को सजाज कर लो, और बिल आइकन दबा दो, और वीडियो देखते रहो, थैंक्यू सो मच पर वाचिक नए वीडियो